Hello and welcome friends, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल todays special में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू के चिप्स। जिस तरीके के चिप्स आप मार्केट से परचेज़ करके बच्चों को खिलाते हैं, कुछ उसी तरीके के चिप्स आज हम घर पर ही बनाएंगे और इन्हें बनाने में मुश्किल से 10 मिनट का ही टाइम लगेगा। और वैसे भी होली का त्यौहार त्यौहार आ रहा है दोस्तों, तो ये चिप्स आपको और आपके बच्चों को काफ़ी पसंद आने वाले हैं। So let's start the video. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम चार मीडियम साइज़ के आलू लेंगे, जो मोस्टली सबके घर में अवेलेबल होते हैं, वो मीडियम साइज़ के ही हम आलू लेंगे। उसके लिए कोई अलग से आलू लाने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने आलू छील लिए हैं और उन्हें अच्छे से साफ़ कर लिया है पानी से धो के। और आप इस तरीके से ग्रेटर से आप इसे घिस लें। ग्रेटर तो मोस्टली सभी के घरों में अवेलेबल होता है, तो आप इसी तरीके से आलू को घिस लें। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप आलू को घिसें। तो देखिए मैंने सारे आलू इसी तरीके से घिस लिए हैं। उसके बाद हम एक सूखा सूती कपड़ा लेंगे, तो हम इस तरीके से अपने आलू को उस कपड़े पर डालेंगे और कपड़े की हेल्प से हम आलू पर से जो आलू का स्टार्च होता है, जो उस पर पानी होता है, मोस्टली आलू में बहुत पानी पाया जाता है, तो हम उस आलू को उस कपड़े की हेल्प से सारा सोख लेंगे, जिससे कि हमारा आलू बिल्कुल ड्राई हो जाए, जिससे कि हमें चिप्स को फ्राई करने में दिक्कत ना हो। तो दोस्तों, इन चिप्स को बनाने के लिए ना आपको धूप की ज़रूरत है, ना सुखाने की ज़रूरत है, आप इसे डायरेक्टली ही फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको कपड़े की हेल्प से ही कुछ इसी तरीके से अपने आलू को सुखाना है। तो देखिए दोस्तों, मोस्टली हमारे आलू सूख चुके हैं, इनमें देखिए बिल्कुल भी पानी नहीं है। और आप चाहें तो टिश्यू पेपर की हेल्प से भी इसे ड्राई कर सकते हैं। तो देखिए सारा आलू मोस्टली सूख चुका है। तो अब हम कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारा तेल भी गर्म हो चुका है और हमारा अच्छे से ये चिप्स मैंने एक छोड़ कर देखा है इसमें, तो ये भी अच्छे से फ्राई हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, हमें जो अपने तेल की जो गैस रखनी है वो बहुत मीडियम रखनी है, क्योंकि अगर हम मीडियम फ्लेम रखेंगे तो हमारे जो आलू के चिप्स हैं वो बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। अगर आप उसकी आलू की फ्लेम को थोड़ा तेज़ रखेंगे तो आलू हमारे जल जाएंगे और क्रिस्पी नहीं हो पाएंगे, वो सॉफ्ट ही रह जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, आपको इस तरीके से ही अपने चिप्स तेल में छोड़ने हैं और उसे हल्के हाथ से चलाते रहना है। तो फ्रेंड्स, आपको आलू को इसी तरीके से एक दूसरे के ऊपर इन चिप्स को पलटते रहना है। तो देखिए दोस्तों, हमारे चिप्स ये भुनकर तैयार हो चुके हैं और बाकी जो हमारे चिप्स बचे हुए हैं आलू के, उनको भी आपको इसी तरीके से फ्राई करना है। और बिल्कुल इसकी जो फ्लेम है, फ्लेम का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है दोस्तों। फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पर ही हमें इन्हें पकाना है। और इन्हें पकाने पकाने के टाइम बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, एक दूसरे के ऊपर इन्हें हमें चलाते रहना है। तो देखिए दोस्तों, हमारे सारे आलू के चिप्स जो हैं वो फ्राई हो चुके हैं और देखिए इन्हें बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगा है। और देखिए इसमें से जो आवाज़ आ रही है वो भी जैसे हम मार्केट से चिप्स परचेज़ करते हैं बिल्कुल उसी तरीके का इसमें क्रिस्पीपन आ रहा है। तो हमारे आलू के चिप्स तैयार हो चुके हैं दोस्तों। तो अब हम इसमें ऊपर से हल्का सा नमक स्प्रेड करेंगे और हल्की सी लाल मिर्च, जैसा भी आप तीखा खाना पसंद करें आप उस अकॉर्डिंग चिप्स के ऊपर नमक और मिर्च स्प्रेड करें। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हम इन्हें मिला लेंगे और हमारे आलू के चिप्स बनकर तैयार हो गए हैं। आई होप आप, आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो मैं मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।